प्यारे बच्चो नमस्कार मैं सुनीता मुख्यद्याबिका स्मार्ट कवर्मेंट प्राइमरी स्कूल मट्टी ब्लॉग धारवन जिला पठान को आप सबका अपनी आज की हिंदी कक्षा में हारदिक अभिनंदन करती हूँ मेरा आज का विशे है हिंदी कक्षा चौकी उप विशे है आओ खेले चित्र पर कुछ पंक्तियां बोलें इस चित्र को थ्यान से देखें इस चित्र में यह चित्र एक खेल के मैदान का है जिसमें भविन बच्चे भविन परकार की खेले खेलते हुए नजर आ रहे हैं तो आएए चित्र की सायता से यह जानने का प्रयास करें कि यह बच्चे कौन-कौन सी खेल खेल रहे हैं सबसे पहले इस त्रिश्य पर ध्यान दीजिए इस त्रिश्य में दो बच्चे जमीन पर बनी आयताकार कृती में स्टापू खेलते हुए नजर आ रहे हैं इस खेल को स्टापू कहते हैं, अब इस त्रिश्य को ध्यान से देखिए, इस त्रिश्य में दो लड़कियां रसी की सहायता से रसी कूद रही हैं, इस खेल को रसी कूद ना कहते हैं, अब इस चित्र को ध्यान से देखिए, इस चित्र में एक लड़का बास्केट बॉल खेल रहा है, अब इस चित्र को ध्यान से देखिए, इसमें एक लड़का जूला जूल कर आनंदित हो रहा है, अब इस चित्र को ध्यान से देखिए इस चित्र में दो बच्चे जमीन पर बैठ कर गीटियां केल रहे हैं इस खेल को गीटियां केलना कहते हैं अब इस चित्र को देखिए इस चित्र में एक लड़का रैकिट और बॉल की सहायता से टैनिस केल रहा है तो इस केल को टैनिस कहा जाता है अब इस अंतिम द्रिश्य के और ध्यान दीजिए इसमें एक चोटी लड़की हाथ में पवंचकी घुमा कर खुश हो रही है तो इस तरह इस चित्र में हमने भुविल प्रकार की खेलों के बारे में जानकारी प्रापत की तो मुझे उमीद है कि आपने आज की कक्षा में बहुत सारे आनंद के साथ साथ ग्यान भी प्रापत किया और आपको ये सब खेलों के बारे में जानने में आनंद भी प्रापत हुआ तो मेरी आपसी गुजारिश है कि पढ़ने और लिखने के साथ साथ खेलते भी रहें और सुरक्षित रहें धन्यवार